12th physics में कुछ short question answer हम देखते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक dipole या विद्युत द्विध्रुव क्या होता है। तो विद्युत द्विध्रुव एक निकाय है। एक निकाय किससे मिलकर बना है? एक धनावेश से और एक ऋण आवेश से। तो दो विपरीत आवेश मतलब एक धन और एक ऋण, अगर न्यूनतम दूरी पर स्थित हो तो ऐसे निकाय को हम कहेंगे विद्युत द्विध्रुव। तो ये आपका प्लस क्यू आवेश और ये माइनस क्यू आवेश, और एक दूसरे से न्यूनतम दूरी पर मतलब टू एल दूरी पर है, तो इस निकाय को हम कहेंगे विद्युत द्विध्रुव। तो विद्युत द्विध्रुव की सिंपल परिभाषा लीजिएगा कि ऐसा निकाय जिसमें दो विपरीत आवेश न्यूनतम दूरी पर स्थित हो उसे हम कहेंगे विद्युत द्विध्रुव। ठीक है, अब दूसरा हमारी डेफिनेशन बनेगी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। यह भी विद्युत द्विध्रुव से ही बनने वाला हमारा डेफिनेशन है, जिसमें विद्युत द्विध्रुव हो गया आपका, जिसमें ये plus Q minus Q two L दूरी पर है। तो इसमें से कोई एक आवेश पकड़ लीजिए आप और दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणा कर दीजिए। तो एक आवेश आप कौन सा पकड़ेंगे, क्यू पकड़ लीजिए और दोनों के बीच की दूरी का गुणा कर दीजिए, तो वो कहलाएगा विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो अब इसकी जो डेफिनेशन बनेगी वो बहुत सिंपल है कि कोई एक आवेश विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बराबर हो जाएगा एक आवेश गुणा दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणा। तो एक आवेश आपका क्या हो गया, क्यू ले लीजिए और दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणा मतलब आपका टू एल का गुणा हो गया इसमें। तो P बराबर हो गया Q गुणा टू एल। अब इसमें आप जैसे आपका चित्र इस इसके अंदर भी यही वाला आप बना सकते हैं कि प्लस क्यू और माइनस क्यू है, दोनों के बीच की दूरी टू एल है, तो इनका आपका गुणा हो गया। अब इसमें अगर मात्रक लेना चाहें, अब इसमें आपका एक आवेश तो Q और दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणा टू एल, ये वाला चित्र आप यहां भी बना सकते हैं। अब मात्रक अगर आप लेना चाहें तो ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण सदिश राशि है, है ना, क्योंकि इसमें जो दूरी है टू एल ये सदिश है, है ना। वैसे तो दूरी अदिश राशि होती है, पर इसमें टू एल जो है सदिश है, क्योंकि इसका डायरेक्शन माइनस से प्लस की तरफ रहता है, तो ये राशि सदिश है। और मात्रक क्या है इसका, तो देखिए क्यू का मात्रक क्या हो गया कुलाम, और दूरी का हो गया मीटर, तो कुलाम मीटर। और विमी सूत्र तो क्यू का होता है एटी और दूरी का होता है एल, तो ये हो गया ए टी एल। तो ये हमको मात्रक वगैरह जरूर एग्जाम में पूछा जाता है। और ये सूत्र P बराबर Q गुणित टू एल याद रख लो आप, तो अक्षीय निरक्षीय स्थिति और अन्य जगह भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आपको Q गुणा टू एल की जगह P लिखना रहता है। लेकिन जब परिभाषा की बात आती है तो हम दे नहीं पाते हैं परिभाषा। तो Q गुणा टू एल से ही परिभाषा बनाओ, Q मतलब एक आवेश और टू एल मतलब दोनों के बीच की दूरी का गुणा। फिर तीसरी डेफिनेशन हम देख रहे हैं आवेश का क्वांटीकरण।
तो आवेश का क्वांटीकरण ये कहता है कि किसी भी पदार्थ पर आवेश जो होता है वो ई का पूर्ण गुणज होता है। ई मतलब एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। तो इतनी सी डेफिनेशन लिखी आप, किसी भी पदार्थ पर आवेश जो है ई का पूर्ण गुणज होता है। और आप लिख देना क्यू बराबर प्लस माइनस एन ई, है ना, जहां ई एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश है, ठीक है। तो ई एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश हो गया और Q is equal to plus minus N E लिख दो। और किसी पदार्थ पर आवेश जो होता है ये Q, ये पदार्थ पर आवेश है मान लो, तो ये एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई का पूर्ण गुणज है। तो यहां जो n का मान होगा वो एक दो तीन चार पांच होगा। यहां आप लिख सकते हैं n बराबर एक दो तीन चार पांच, ताकि ये पूर्ण गुणज हो जाए, ठीक है। तो यहाँ n is equal to one two three four five लिख देना आप। और जो कुलाम का नियम है वो क्या कहता है? कुलाम का नियम भी छोटे प्रश्न में आ सकता है कि किन्हीं भी दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला बल, चाहे वो आकर्षण हो चाहे प्रतिकर्षण हो, उनके परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ध्यान ये रखने वाली बात है कि जब आप अनुक्रमानुपाती लिखते हैं तो परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती लिखते हैं, लेकिन जब व्युत्क्रमानुपाती लिखते हैं तो दूरी के वर्ग शब्द जरूर डालिएगा आप। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वर्ग शब्द भूल जाते हैं, बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती लिख देते हैं, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। नेक्स्ट ले विद्युत क्षेत्र। तो सिंपल डेफिनेशन दीजिएगा, किसी भी आवेश के प्रभाव का क्षेत्र कहलाता है विद्युत क्षेत्र। अब उस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? तो विद्युत क्षेत्र में रखा एकांक धनावेश जितने बल का अनुभव करता है। जैसे मान लो कोई विद्युत क्षेत्र है, उसमें आप एकांक धनावेश को लेकर आए, तो वो विद्युत क्षेत्र क्या करेगा, उस पर बल लगाएगा, तो वो जो बल लगाएगा उसको उसकी कहेंगे तीव्रता। तो विद्युत क्षेत्र में रखा एकांक धनावेश या विद्युत क्षेत्र में लाया गया एकांक धनावेश जितने बल का अनुभव करेगा उसे उसकी तीव्रता कहेंगे। और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र क्या है, E is equal to F upon Q. तो उससे इसका मात्रक बनेगा न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है। और ई का एक फार्मूला और है, one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर, ये भी आप याद रख सकते हैं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता चूंकि ये बल है तो ये सदिश राशि है, है ना। मात्रक इसका क्या हो गया, न्यूटन प्रति कूलाम। देखिए बल का न्यूटन और आवेश का कूलाम, न्यूटन प्रति कूलाम। इसका एक मात्रक और है वोल्ट प्रति मीटर, वो भी याद कर सकते हैं। अब विमीय सूत्र जब आप इसका लेने जाएं तो पहले बल का विमीय सूत्र आपको कक्षा ग्यारहवीं से पता है, M L T minus two होता है। M L T minus two और क्यू का भी हमने देखा ए टी होता है, तो M L T minus two में ए टी का भाग लगाओ तो ये हो जाएगा M L T minus three A minus one, है ना। तो जब आप सूत्र निकालने जाओ तो आपको रटने की जरूरत नहीं है वैसे, क्योंकि एफ का लिख दो और क्यू का ए टी लिख दो। एफ का बल का तो शुरू से याद है आपको, M L T minus two, Q का ए टी और ऊपर ले जाके आप इसको कर दो, है ना। मात्रक यहीं से निकलेगा, न्यूटन प्रति कूलाम।
नेक्स्ट डेफिनेशन है विद्युत flux. तो विद्युत क्षेत्र में किसी तल से अभिलंबवत गुजरने वाली क्षेत्र रेखाओं की संख्या को विद्युत flux कहते हैं। तो उस तल से बद्ध विद्युत flux कहते हैं। तो जितनी भी बल रेखाएं अभिलंबवत गुजरती है, देखिए फिर से विद्युत है ना, विद्युत flux लिखा है ना, तो विद्युत क्षेत्र लो पहले तो। तो विद्युत क्षेत्र में कोई तल है, उससे क्या उससे गुजरने वाली कौन है? क्षेत्र रेखाएं, लेकिन कौन सी? अभिलंबवत। तो अभिलंबवत गुजरने वाली क्षेत्र रेखाओं की संख्या को उस तल से बद्ध या लिंक्ड जुड़ा हुआ विद्युत flux कहते हैं। ये राशि कैसी है? अदिश। याद रखना flux सारे क्या होते हैं? अदिश। अब इसका जब आप मात्रक निकालते हैं तो flux होता है ई डॉट ए, तो ई में ए का गुणा, ई में ए का गुणा। अब देखो ई का मात्रक देखो न्यूटन प्रति गुलाम है, तो ये हो गया न्यूटन प्रति गुलाम, लेकिन ए का गुणा करना है तो मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति गुलाम। अब विमी सूत्र में भी आपको ए का गुणा करना मतलब एरिया का गुणा करना है, एरिया मतलब क्षेत्रफल का वर्ग, लंबाई एल स्क्वायर, तो इस सूत्र में एल स्क्वायर का गुणा कर दोगे तो ये सूत्र बन जाएगा। केवल एल स्क्वायर का गुणा करना है, एल की जगह एल क्यूब कर देना। तो जब भी आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विद्युत flux का विमी सूत्र, तो अगर आपको ये वाला निकालना आता है तो उसमें एल स्क्वायर का गुणा कर देना तो ये आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। विद्युत क्षेत्र रेखाएं। तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या होती है? हमें पता है धन से ऋण की तरफ खींची जाती है, ये एक दूसरे को काटती नहीं है, लेकिन ये काल्पनिक होती है। तो ये काल्पनिक वक्र है और इनके किसी भी पॉइंट पर या किसी भी बिंदु पर अगर आप स्पर्श रेखा खींचते हैं तो उस बिंदु पर क्या बताती है वो? परिणामी विद्युत क्षेत्र की दिशा बताती है। कई विद्यार्थी यहाँ बहुत सरल तरीके से भी लिख देते हैं कि वे काल्पनिक वक्र है जिनके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर नेट बल की दिशा बताएगी। वो परिणामी विद्युत क्षेत्र शब्द याद नहीं आता तो नेट बल लिख देते हैं, वो भी चलेगा, और एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, है ना। तो ये काल्पनिक वक्र है और इन पे कहीं भी आप स्पर्श रेखा खींचते हैं अगर, तो उस बिंदु पर वो नेट बल या परिणामी विद्युत क्षेत्र को बताती है और ये कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है। आगे बढ़े, gauss प्रमेय क्या है? gauss का प्रमेय कि वायु या निर्वात में किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत flux या कुल flux फाई उस पृष्ठ पर उपस्थित कुल आवेश क्यू का वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है। तो phi is equal to Q upon epsilon naught या वन अपान एप्सिलॉन not गुणा क्यू। ठीक है, तो flux देखिए यहां से बनाना, ये flux है और ये आवेश है और उसका कितने गुना? वन अपान एप्सिलॉन not गुना। तो flux जो है वो आवेश का वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है। बस ये आपका गाउस प्रमेय सरल शब्दों में अगर आप बताएं तो। विभव क्या होता है? विभव एक डेफिनेशन विभव की भी आपको याद होना चाहिए कि एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य।
तो जब भी आप, जैसे कोई आवेश है उसका विद्युत क्षेत्र है और आप एकांक धनावेश को पकड़ के अगर वहां तक लाते हैं तो जितना भी आपको कार्य करना पड़ेगा, मतलब एकांक धनावेश को पकड़ के लाने का मतलब मेरा ये है कि उस विद्युत क्षेत्र में लाने में आपको कार्य करना पड़ेगा क्योंकि प्रतिकर्षण लगेगा। तो एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु पर क्या कहलाता है? विभव। और इसका मात्रक होता है वोल्ट, राशि है अदिश। ऐसे ही एक समविभव पृष्ठ होता है। सिंपल डेफिनेशन यहीं से टीप लेना। समविभव पृष्ठ ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान एक समान होता है और दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी भी नहीं काटते। अगर आपको समविभव पृष्ठ की दो विशेषताएं पूछे तो ये दोनों लिख देना आप। ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान एक समान होता है और दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी भी नहीं काटते। नेक्स्ट आपकी डेफिनेशन है धारिता। धारिता की जो डेफिनेशन बनाओगे वो इस सूत्र से बना देना आप, C is equal to Q upon V। अगर V को एक करा आपने, V एक कर दिया तो C किसके बराबर हो जाएगा? Q। तो C Q के बराबर हुआ मतलब धारिता किसके बराबर हो गई? आवेश के। तो देखो परिभाषा यहां से बनाना, धारिता आवेश की उस मात्रा के बराबर होती है जो उसके विभव में इकाई वृद्धि कर दे। देखो धारिता C आवेश Q की उस मात्रा के बराबर होती है जो उसके विभव में कितनी वृद्धि कर दे, कितनी बढ़ोतरी कर दे, इकाई बढ़ोतरी कर दे, एक की बढ़ोतरी कर दे, एकांक वृद्धि कर दे, है ना। मैंने इकाई लिखा, आप एकांक भी लिख सकते हैं। और एक अंतिम डेफिनेशन मैं आपको बताऊंगा संधारित्र की, कि संधारित्र क्या है। तो किसी चालक के आकार या आकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता को बढ़ाने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? संधारित्र। जैसे एक डंडा होता है तो हम कहते हैं चालक है, लेकिन उसके पास एक डंडा और लगा देते हैं अपन, तो वो संधारित्र बन जाता है। तो मतलब आपने क्या किया, ना तो उस पहले वाले डंडे के आकार या आकृति में परिवर्तन किया चालक के, है ना, लेकिन उसकी धारिता को आपने एक और चालक उसके पास में लाकर, अनावेशित चालक लाकर बढ़ा दी, तो इस युक्ति को हम कहते हैं संधारित्र। तो किसी भी चालक के आकार या आकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी धारिता बढ़ाने वाली युक्ति को संधारित्र कहते हैं। तो ये पहली यूनिट के सारे के सारे शॉर्ट आंसर्स मैंने एक साथ ले लिए। अब अगर आप यूट्यूब पर कंटिन्यू जुड़े रहते हैं तो मैं आपको सारी यूनिट्स के शॉर्ट आंसर्स और शॉर्ट क्वेश्चंस आपको अवेलेबल कराऊंगा, क्योंकि इन्हीं से आ, सारे आ, सभी जगह एग्जाम में क्वेश्चन पेपर शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं और मार्क्स भी इन्हीं से लाए जाते हैं। चलिए, thank you very much. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए। ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस ncert का अवेलेबल है, MP board, UP board, Rajasthan board, NCERT, पूरा पूरा सिलेबस प्लेलिस्ट के अंदर इस चैनल पर उपलब्ध है। आप जाइए और उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, देखते रहिए, जुड़े रहिए। Thank you very much.